उत्तर प्रदेश के सीएम योगी की सरकार लगातार भ्रष्टाचार पर लगाम कसने की बात कहती नजर आती है। वहीं राज्य सरकार की पुलिस भी अपनी सरकार के नाक के नीचे भ्रष्टाचार का खेल खेलती नजर आती है। हाल ही में सीएम योगी आदित्यनाथ ने राज्य के सभी थाने में तैनात पुलिस निरीक्षकों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग कर मुस्तैदी से जनता की सेवा करने की बात कही थी। फिलहाल इसके उलट राजधानी लखनऊ में एक पुलिसकर्मी ने पूरे पुलिस प्रशासन की किरकिरी करा दी है।
हम तो ये समझे चार बाग वाली है बुकिंग लेके जा रहे हो।
दरअसल सोशल मीडिया पर एक वीडियो तेजी से वायरल हो रहा है, जिसमें एक पुलिसकर्मी चार पहिया वाहन से पैसे की उगाही करते नजर आ रहा है। वीडियो सोशल मीडिया पर सामने आने के बाद तेजी से वायरल भी हो रहा है। वीडियो में एक पुलिस आरक्षी को सवारी गाड़ी के ड्राइवर से पैसे मांगते देखा जा रहा है, जिसे देखकर यूजर्स का गुस्सा सातवें आसमान पर है। सामने आए वीडियो में पुलिस आरक्षी को ये कहते सुना जा रहा है कि मुझे लगा कि चारबाग से बुकिंग लेकर निकले हो, चलो पाँच सौ रुपये दो और जल्दी भागो और हमें निकलने दो।
रुपया अपने पास रख लो। दे हम तो ये समझे चार बाग वाली है बुकिंग लेके जा रहे हो।
अरे हम लोग जागरण से जा रहे हैं करके आप लोग कुछ पैसा दिमाग नहीं है।
चलो पाँच सौ रुपया निकालो चलो। जाओ भागो जल्दी भागो हमें निकलने दो।
जानकारी के अनुसार पुलिसकर्मी वर्तमान में यूपी 112 कमिश्नर लखनऊ के थाना बाजार खाला पर तैनात है। वहीं वीडियो पर संज्ञान लेते हुए पुलिस के आला अधिकारी इस पर कार्रवाई किए जाने की बात कहते नजर आ रहे हैं। मामले में डीसीपी सेंट्रल अपर्णा कौशिक ने जानकारी देते हुए बताया कि वाहन चालक से पाँच सौ रुपये की डिमांड कर रहा पुलिसकर्मी चंद्रशेखर यादव था, जिसे तत्काल प्रभाव से निलंबित कर दिया गया है। फिलहाल दिन दहाड़े इस तरह से वसूली कर रहे पुलिसकर्मी के वीडियो ने लखनऊ पुलिस के साथ ही राज्य के पुलिस प्रशासन को सवालों के घेरे में लाकर खड़ा कर दिया है। ये पहला मौका नहीं है जब पुलिस पर पैसे उगाही के आरोप लगे हैं। अक्सर पुलिस पर पैसे की वसूली को लेकर आरोप लगते रहते हैं।